सब्सक्राइब करिए टूडे स्पोर्ट टिप्स चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट बिजनस और टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं कुल वन तो राव सबीगा स्वागत है आपके अपनी चलना टूडे स्पोर्ट टिप्स पर दोस्तों बात करने जा रहे हैं कि टेली कॉम सेक्टर के अंदर आप अपना केरी कैसे बना सकते हैं कैसे अपने केरी को पूरी जानकरी देने जा रहे हैं तो कि लास तक शोड़ को देखिका तक कि आपको पूरी जानकरी अच्छे से समझ में आ जाये जिसके बात की आए कि आप अपने केरी को चुनाव अच्छे से कर पाए तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि टेली कॉम सेक्टर के अंदर आप अपना केरी कैसे बना सकते हैं दोस दोस्तों physics, chemistry, math के साथ आपका पास होना जरूरी है इसके बाद किया है कि आप टेली communication के अंदर diploma, bachelor या फिर दोस्तों master level के जो course होते हैं वो भी आप करके आना इसके अंदर career जो अच्छा खासा बना सकते हैं तो दोस्तों अगर आप टेली communication के अंदर दोस्तों MBA करना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तों आपका BE, BTEC, Telecommunication की डिगरी आपके पास होनी जरूरी है जिसके बाद किया कि आप ये course कर सकते हैं और अगर आप टेली कॉम सेक्टर के अंदर अपना career जो बनाना चाहते हैं दोस्तों इसके लिए आप कियाए कि Diploma in Electronics and Telecommunication Engineering या फिर BTEC in Telecommunication Engineering इसके लावा दोस्तों MBA in Telecommunication जैसे course होते हैं ये काफी सारे course है जो जिनमें से क्याए कि आप कर सकते हैं इसके लिए काफी सारे institute है, काफी सारे college है जहांपर कियाए कि admission लेकर अपना केरे जो आगे बढ़ा सकते हैं इसी जेक्टर के अंदर वहीं दोस्तों अगर आप MBA कोर्स करना चाहते हैं इसका तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या है कि CAT या फिर दोस्तों MET जैसे जो exam होते हैं यह आपको क्या है कि करने पड़ते हैं जिसके बाद अगर आप उसका सेलेक्शन हो जाता है तो आपके MBA भी इसके अंदर कर सकते हैं जहीं दोस्तों आप BE भी टेक करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या है कि IIT का entrance exam होता है वो भी आप दे सकते हैं क्योंकि दोस्तों जो अच्छे college होते हैं उनमें जो admission होते हैं वो entrance exam देने पर ही qualify कर लेते हैं उसके बाद ही admission जो है वहाँ पर मिलता है और कुछ ऐसे private college हैं जहां पर जाकर गया है कि डारेक्ट आप admission लेकर कहें कि आगे अपने career को बढ़ा सकते हैं जैसे कि हमसे भी जानते हैं कि आज की time के हर एक की हाथ में mobile आपको देखने को मिल ही जाता है ऐसे काफी सारे gazette हैं जो की जिन्दगी है लाइफ है उसके हिस्सा बन चुके है दिन पर दिन इस sector में बड़ोतरी होती ही जा रही है इस तरह ऐसे क्याएगी growth ह होने करण के है कि सेक्टर के अंदर career option भी जादा बढ़ते जा रहे हैं आने वाले time के अंदर दोस्तों बताना चूंगा इस field के अंदर टेलिकॉम expert होते हैं इनकी काफी जादा demand होने वाली है और जैसे ही आप course complete कर लेते हैं उसके बात कि आए कि आप private company है या फिर दोस्तों ही मिलती है लेकिन दोस्तों जैसे से आप experience भी बढ़ता है वैसे सेलरी भी आपकी बढ़ती है वहीं दोस्तों बात करें कि टेलिकॉम sector के अंदर क्या है कि केरियर के option कौन कौन से दोस्तों बताना चाहूंगा आज के time के अंदर है ना टेलिकॉम company है काफी जादा competition उनके अं के आए कि आप mobile जो company होती है उसके अंदर के आए कि आप project engineer इसके लावा दोस्तों system engineer, junior engineer या फिर दोस्तों operation जो head होते है ये भी आप उनके अंदर बनकर के आए कि काम कर सकते हैं और अच्छा खासा जो है आप अपना carrier बना सकते हैं इसी के सासा दोस्तों डिफेंस sector के अंद कोर्स कर लेते हैं तो दोस्तों इसके बात किया है कि आप Indian Space Research Organization या नहीं दोस्तों ISRO, DRDO, इसके लावा Indian, इसके लावा Institute of Space Science and Technology, ये जो परसिद्ध है ये काफी जादा famous जो organization है इनके अंदर किया है कि आप research assistant या फिर दोस्तों आप किया है कि research associate या फिर दोस्तों scientist के तोर प आप जो पा सकते हैं और आप अप अप्लाई कर सकते हैं और अच्छा कासा career आगे आप बढ़ा सकते हैं इसके सासा दोस्तों आप teaching line के अंदर अपना career जो है बढ़ा सकते हैं इसके अंदर आफी सारे ऐसे engineering college है, university है, assistant professor के तोर पर भी आप काम कर सकते हैं दोस्तों आप क्या teaching के field के अंदर आपना career आगे बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों इसके अलावा दोस्तों बात करें कि best college कौन-कौन से इसके लिए तो दोस्तों आपके simple सा आप Google search करके हैं, internet पे आप सर्च करके चेक कर सकते हैं कि आसके आपको अच्छा लगता है तो आप अपना career जो आगे बढ सकते हैं तो इस तरह से किया है कि आप अपने career को जरूर आगे लेकर जाएंगे उमीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आगे इसको लाइक करें, share करें, होसके तो चलना सबस्क्राइब करना ना बुले क्योंकि हम आपके सामने इससे वीडियो लेकर आते हैं, मि अपते के लिए दोस्तों जैहिंद वन्दे मात्राओं